नमस्कार दोस्तों, एंड एक बार फिर आप सभी को स्वागत है आपके अपने favourite YouTube channel Nanda nursing live में। तो दोस्तों GMCH बोले तो government medical college and hospital Datia Madhya Pradesh की ओर से nursing officer की कुछ वैकेंसी निकाली गई है। काफ़ी सारे वैकेंसी निकाली गई है। इसी के बारे में आज की इस वीडियो में बात करेंगे। इस वैकेंसी में कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं, कब तक अप्लाई करना है, कैसे अप्लाई करना है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितना टोटल पोस्ट है, कैसे सैलरी मिलेगा आप लोग को, सारे डिटेल्स इस वीडियो में बात करेंगे। सो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिए एंड साथ के साथ इंडिया के हर एक नर्सिंग रिक्रूटमेंट का अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड पास में जो बेल आइकन है उसके ऊपर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन में दबा दीजिए ताकि आने वाले समय पे सारे नोटिफिकेशन आप लोग को पहले मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं आज की इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल्स एंड वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो GMCH की ओर से जो वैकेंसी निकाली गई है ये Datia medical college and hospital Madhya Pradesh का ही वैकेंसी है। तो कितना वैकेंसी निकाला गया है चलिए जानते हैं details one by one. So total कुल मिला के थर्टी सेवन पोस्ट है प्यारे दोस्तों, थर्टी सेवन वैकेंसी है। एंड ये जो वैकेंसी है ओनली फीमेल nursing officer वाला लोग के लिए है, तो अच्छा मौका है फीमेल नर्सिंग कैंडिडेट वाला लोग के लिए। सो कुल थर्टी कुल पर थर्टी कुल पर थर्टी सेवन वैकेंसी है प्यारे दोस्तों। तो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के लिए डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है। तो टोटल कुल मिला के थर्टी सेवन पोस्ट है। देखिए अनरक्षित कैटेगरी के लिए दस पोस्ट है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दस पोस्ट है, अनुसूचित जनजाति के लिए सात पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए सात पोस्ट है एंड आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए तीन ही पोस्ट है। ऐसे करके कुल मिला के थर्टी सेवन पोस्ट है प्यारे दोस्तों फीमेल nursing officer वाला लोग के लिए। तो इसी के लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो देखिए इसी के लिए निम्नतम शैक्षणिक योग्यता रखा गया है nursing officer वाला लोग के लिए। जो लोग टेंथ प्लस टू किए होंगे साइंस कैंडिडेट वाला लोग के लिए है एंड जो लोग बीएससी नर्सिंग किए होंगे, अदरवाइज जो लोग जनरल नर्सिंग एंड मिडवाइफरी किए होंगे, बीएससी एंड जीएनएम दोनों कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जो लोग के पास मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होगा वही लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग बीएससी नर्सिंग किए होंगे एंड मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन किए होंगे वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग जीएनएम वाला लोग भी, जो लोग मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन किए होंगे वो लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आवेदन करने के लिए प्यारे दोस्तों एप्लीकेशन फीस लगेगा आप लोग को। अनरक्षित वर्ग हेतु प्यारे दोस्तों अनरिजर्व कैंडिडेट वाला लोग के लिए वन थाउजेंड रुपी देना पड़ेगा एंड अन्य पिछड़ा वर्ग वाला लोग के लिए जो लोग है अनरक्षित कैंडिडेट है अन्य पिछड़ा वर्ग का, तो वो लोग के लिए नाइन हंड्रेड रखा गया है। एंड अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं दूसरे दूसरे जो एक्स सर्विसमैन या स्पोर्ट्स कैटेगरी के लिए जितने भी कैंडिडेट है या पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट वाला लोग के लिए ये एट हंड्रेड रुपी है प्यारे दोस्तों।
एंड ये जो आप लोग को आवेदन शुल्क देना पड़ेगा, एप्लीकेशन फ़ीस देना पड़ेगा, आप लोग को ऑनलाइन देना पड़ेगा। तो प्यारे दोस्तों, अनरिजर्व के लिए जो एज लिमिट रखा गया है अठारह से लेकर फोर्टी ईयर्स तक कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। And then S C S T and O B C category के लिए देखिए अठारह से लेकर फोर्टी फाइव ईयर्स तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। And P W D candidate वाला लोग भी एंड जो लोग एस सी एस टी है जो अठारह से लेकर फोर्टी फाइव ईयर्स तक कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी निकल के आई है प्यारे दोस्तों, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, फ्रेशर्स कैंडिडेट लोग भी अप्लाई कर सकते हैं जो लोग मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल से रजिस्ट्रेशन किए होंगे। तो प्यारे दोस्तों, आवेदन का जो डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए स्टार्ट हो गया है, सत्रह मई 2022 से शुरू हो गया है। प्यारे दोस्तों, जो लोग भी नहीं पता होगा वो लोग के लिए, वो लोग के पास जैसे पहुंच सके वीडियो के माध्यम से, इसी के लिए मैं एक वीडियो बना के आप लोग को अपडेट करने जा रहा हूं। तो इसके लिए देखिए आप लोग को जो ऑनलाइन का लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए सोलह जून 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि और प्यारे दोस्तों और फोर टू फाइव डेज है। आप लोग यदि इच्छुक है ज़रूर अप्लाई करिए। ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि है प्यारे दोस्तों सोलह जून 2022 है। तो इच्छुक है तो ज़रूर आवेदन करिएगा। एंड आवेदन करने के लिए प्यारे दोस्तों आप लोग को लॉगिन करना होगा W W dot M P online dot G O V dot in, इसी वेबसाइट में आप लोग को जाना होगा एंड आप लोग को अप्लाई करना होगा, आवेदन करना होगा। आप लोग को वेबसाइट में आप लोग को लिंक मिल जाएगा आवेदन करने के लिए। एंड आप लोग का जो एप्लीकेशन फ़ीस भी आप लोग को ऑनलाइन देना पड़ेगा प्यारे दोस्तों। तो आज की ये वीडियो आप लोग को यदि इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो ज़रूर LIKE कर दीजिएगा एंड SHARE कर दीजिएगा अपने दोस्त लोग के पास, जैसे सब लोग के पास पहुंच सके। एंड चैनल को यदि नए नए देख रहे हैं तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE करके जाना, ताकि आने वाले समय पे जितने भी nursing recruitment related video channel में अपलोड होते होते आप लोग को सारे नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ, एक नए रिक्रूटमेंट के साथ। अब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।